हलो फ्रेंड्स आज हम माइक्रो ग्रीन्स के बारे में बात करने जा रहे हैं माइक्रो ग्रीन्स यानि की छोटे-छोटे पोधे किसी भी अंकुरन के बाद जो उसके फर्स लीट्स आते हैं उनका जब हम प्रियोग करते हैं खाने में सैलेड में सैंड्वीचीज में तो उनका मूली चाहे लाल हो चाहे सफेद हो हम इसका यूज़ खाने में कर सकते हैं काफी healthy होता है थोड़ा सा taste जो है अलग spicy सा आता है तो धनिया के seeds तो हर घर में होते हैं इसको हम दो बराबर हिस्वों में तोड़कर और इसको लगा सकते हैं काफी easily grow कर जाते हैं और काफी खाने में भी tasty लगता है flavor अलग आता है तो यह दिखेंग पालक के जो seeds है किसी भी shop से मिल जाते है जहां से हमेशD मिलते हैं तो पालक की जो है हम grow कर सकते हैं लहसुन जो है इसका अलग ही flavor होता है और इसके micro green जो है sandwich विगरा में हम use कर लेते हैं इसका अलग ही टेस्ट होता है ब्रॉकली जो है सूप बगएरा में यूज होती है तो ब्रॉकली के सीड्स भी इजीली मिल जाते हैं तो इसको आप ग्रो कर सकते हैं किसी भी छोटे से कंटेनर में इसके इलावा बीट रूट जो है blood बनाने के लिए इसका use होता है काफी nutritious होते है इसके जो micro greens है तो इसको आप छोटे से container में लगा सकते हैं इसके इलावा जो carrot है गाजर के जो micro greens है काफी healthy होते हैं salad में, दही में, कहीं में डाल कर आप खा सकते हैं इसके भी micro greens ले सकते हैं इसके इलावा चना या कोई और भी दाल जो अंकरित होती है उसके भी micro greens काफी healthy होते हैं जरूर लगाईएगा तो ये थी micro greens की बात वीडियो अच्छी लगी हो तो like, subscribe और share तो जरूर कर ही दीजेगा subscribe कीजेगा अगर दिल से अच्छी लगी हो